कल 2019 सेंपल की जाच हुई 2019 सेंपल में 10 लोगों की रिपोर्ट करोना पॉस्टिव आई है लखनाओ में 4 मरीजों की रिपोर्ट करोना पॉस्टिव हर दोई के 2 युवक की रिपोर्ट करोना पॉस्टिव और लखीमपुर के एक युवक की रिपोर्ट करोना पॉस्टिव कर नौज से तीन मरीजों की रिपोर्ट करोना पॉस्टिव आई है आपको बता दे कि केजी अम्यू में कल 2019 सेंपलों की जाच हुई थी जिसमें लखनाओ के चार लोगों में करोना की पुष्टिव हुई है हाला कि 2019 में 10 लोगों की रिपोर्ट पॉस्टिव आई हूँ, लखनाउसे जिसमें 4 लोगों की रिपोर्ट करोना पॉस्टिव आई है, हर दोई की जिसमें 2 यूवक शामिल है बड़ी कबर आपको बता रहे हैं लखनाउसे, के जियों में कले 2019 लोगों की सैंपल जाज के लिए भेजर गाई थे, जिसमें से 10 लोगों की रिपोर्ट पॉस्टिव आई है लखनाउ में 4 लिजों की रिपोर्ट आई है करोना पॉस्टिव, हर दोई के 2 यूवक की रिपोर्ट आई है करोना पॉस्टिव बड़ी कबर आपको बता रहे हैं लखनाउसे, टापर के जियों में 1019 लोगों के सैंपल बेज़े गए थे और इसी खबर पर हमारे साथ 12 जौनकारी के लिए जैकृष्णा जूचिक है, जो है आप से जाना चाहेंगे, लखनाउ के केजी अम्यू में 1019 सैंपल बेज़े गए थे जो आज के लिए जिसमें से 10 लोगों के रिपोर्ट पॉस्टिव आई है और उसमें 4 लखनाउ के हैं बिल्कुल आपको बता दे केजी अम्यू में 1019 सैंपल जास के लिए बेज़े गए थे जिन में से उत्तर परदेश के 10 लोगों के सैंपल कोरोना पॉस्टिव आई है जिनने से लखनों के चार पॉर्ट कोरोना पॉस्टिव आई है वह इस तीन नहीं मरीज लखनों के बता जा रहे हैं हर्दुई के दो मरीज लखेंपूर का एक पती अनौस के सीन मरीजों की कोरोना रिपोर्ट पॉस्टिव आई गई है तबाम जानकारी के लिए आपको बहुत-बहुत धने वाज़े है बड़ी गबर आपको बता रहे हैं लगना उसे जहां पर के जी अम्यू मे एक अजार उन्निस लोगों के सैंपर भेज़े गए थे जाज के लिए जिसमें से उत्रप्रदेश के दस लोगों की जो रिपोर्ट है वो पॉस्टिव आई है